आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका pregnancy घर पे जब आप कंफर्म कर लेते हैं उसके बाद में आपने ultrasound कब करवाना होता है और इस ultrasound के ज़रिए आपने क्या-क्या चीज़ें पता चलती हैं बच्चे की ग्रोथ के बारे में, और सारी इन्फॉर्मेशन पहले ultrasound को लेकर के हम इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। सो, अगर आपने घर पे अपना pregnancy किट से टेस्ट कर लिया है और वो पॉजिटिव आ गया है तो अब आपने ultrasound पहला अपना कब करवाना है, दो तरीके से ultrasound होता है, क्या-क्या है वो वेज, वो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को देख रहे हैं Pregnancy Care India पर। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही आप हमारा दूसरा चैनल मॉम किड एक्सप्रेस को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पे हम बच्चों की केयर के रिगार्डिंग वीडियोस डालते रहते हैं। Now let's get started. So सबसे पहले जैसे ही आपका पीरियड मिस होता है उसके बाद में आप जो घर की किट आती है चेक करने की वो आप चेक करते हैं। पहले दिन जिस दिन पीरियड मिस होता है कई बार उसमें पॉजिटिव रिपोर्ट आ जाता है अगर आपका एच सी जी लेवल हाई हो जाता है, और समटाइम्स ये नेगेटिव भी आ जाता है, लेकिन ये फॉल्स नेगेटिव भी हो सकता है। घर पे चेक करने के लिए आपको पीरियड मिस होने के कम से कम सात दिन बाद टेस्ट करना चाहिए, so that you can identify कि आपको pregnancy है या सिर्फ आपका पीरियड्स जो है वो डिले हो गया है। सो, अगर आपका जो pregnancy किट में पॉजिटिव आ जाता है, चाहे वो पहले दिन आए पीरियड मिस होने के या फिर सातवें दिन, जैसे ही आपका पॉजिटिव आता है then you will go to the doctor और डॉक्टर आपको इनिशियल फेज से ही फॉलिक एसिड के सप्लीमेंट्स वगैरह देना चालू कर देते हैं। ये बच्चे के ब्रेन और स्पाइन के लिए, ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एंड डॉक्टर आपको रिकमेंड करेगा कि छः, सात, आठ इन तीनों हफ्तों में से pregnancy के आप अपना पहला ultrasound करा लेते हैं। अच्छा, जब ये जो छह, छठवां हफ्ता, सातवां हफ्ता, आठवां हफ्ता आप कैसे कैलकुलेट करते हैं, जो आपका पीरियड आया हुआ होता है पहले का, उसका आखिरी दिन, लास्ट जो पीरियड रहता है आपका, लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड जो रहता है उसका आखिरी दिन जो होता है वहाँ से आपका जो pregnancy का डे वन जो है काउंट कर देते हैं। यहाँ पे कंसेप्शन से काउंट नहीं करते क्योंकि एग्जैक्टली पता करना कि आपका बेबी कब कंसीव हुआ है ये बहुत डिफिकल्ट होता है। तो यूजुअली हर इंफॉर्मेशन करेक्ट रहे, सारी जानकारी, जांचें सब करेक्ट रहें, उसके लिए लास्ट पीरियड के आखिरी दिन से जो है pregnancy का डे वन कैलकुलेट करना चालू कर देते हैं। तो उस डेट से जो आपका छठवां हफ्ता या सातवां हफ्ता या आठवां हफ्ता होता है वहाँ पे आपका ultrasound कराया जाता है। अच्छा, इसके अलावा एक ultrasound कई बार डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब कर देते हैं और अर्ली करने का, यानी कि फोर्थ फिफ्थ वीक पे भी बोल देते हैं। अब ये जो इतना अर्ली वाला ultrasound होता है ये वेजाइना के थ्रू होता है।
जिससे कि बच्चे की एग्जैक्ट लोकेशन और सारी जानकारी जो है वो तो वो विजाइना के थ्रू पता करते हैं। वो ultrasound विजाइनल ultrasound होता है। जो नॉर्मल ultrasound होता है जो कि एब्डोमेन के ऊपर से ही होता है, वो जनरली छः, सातवें और आठवें हफ्ते में होता है। इस ultrasound में कुछ चीज़ें जो बहुत ज़रूरी हैं वो जानकारी प्राप्त की जाती है। सबसे पहले पता किया जाता है कि बच्चे का जो लोकेशन है, इम्प्लांटेशन का जो लोकेशन है वो क्या है, वो प्रॉपर यूट्रस में इम्प्लांट हुआ है या फिर फेलोपियन ट्यूब में भी हो गया है, जिसको हम एक्टोपिक pregnancy कहते हैं। ये pregnancy सक्सेसफुल नहीं हो पाती है और ये लाइफ थ्रेटनिंग होती है मदर के लिए, क्योंकि फेलोपियन ट्यूब में ना तो इतना स्पेस होता है कि बच्चा को बड़े होने का जगह मिले और ना ही जनरली फेलोपियन ट्यूब में इम्प्लांट हुआ सैक कभी भी डेवलप भी नहीं होता है। सो, ये लाइफ थ्रेटनिंग हो जाता है। अगर वो सैक डेवलप कर गया, बच्चा बड़ा होने लगा, तो फेलोपियन ट्यूब बस्ट हो जाती है, जिसकी वजह से लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन हो जाती है। सो, इस अर्ली स्टेज पे सबसे पहले देखा जाता है कि इम्प्लांटेशन का जगह सही है या नहीं है। दूसरा जो चीज़ होता है कि नंबर ऑफ फीटस कितना है। देखिए, शुरुआत में जो pregnancy होती है वो सैक बोलते हैं, सैक कहते हैं, देन फीटस, देन उसके बाद में बेबी के जब सारे पार्ट्स डेवलप हो जाते हैं then you can call it a baby, but earlier आप इसको सैक या फीटस ही कहते हैं। तो उसमें देखा जाता है कि इनिशियल लेवल पे कितनी प्रेगनेंसीज हैं, एक pregnancy है मतलब एक बेबी है, दो बेबी हैं या ट्रिपलेट्स हैं, तो नंबर ऑफ फीटस पता किया जाता है सो दैट आगे आने वाले ultrasound में सभी बेबी की इंडिविजुअल जो है जांच किया जा सके और आपकी pregnancy में अगर कुछ मेडिसिन्स देने हैं तो उस अकॉर्डिंग भी चेंज हो जाते हैं। सो जो दूसरा चीज़ होता है वो होता है नंबर ऑफ फीटस जानना। थर्ड जो चीज़ होती है वो होता है हार्ट रेट जानना। देखिए, फोर्थ फिफ्थ वीक पे आके जो है बच्चे का हार्ट डेवलप होने लगता है और थोड़ी थोड़ी धड़कनें भी आने लग जाती हैं। अब अगर आप अर्ली स्टेज में कराते हैं, मतलब कि फिफ्थ वीक के एंड में, सिक्स्थ वीक के स्टार्टिंग में, तो समटाइम्स हार्ट रेट नहीं आती है क्योंकि वो बहुत स्लो होती है, तो एब्डोमेन के ऊपर से नहीं आ पाती है। इसलिए डॉक्टर सजेस्ट करते हैं वेजाइनल ultrasound करने का, क्योंकि उधर से अच्छे से बच्चे की पूरा इमेज भी पता चल जाता है, ultrasound का भी जो है इंफॉर्मेशन पूरा पता चल जाता है। इसलिए अगर आप सिक्स्थ वीक के एकदम इनिशियल फेज में जाएंगे तो हो सकता है आपको हार्ट रेट बच्चे का ना सुनाई दे और फिर आपको एक हफ्ते या पंद्रह दिन बाद में वापस से डॉक्टर बुलाएं चेकअप करने के लिए, ultrasound एब्डोमिनल से ही करने के लिए। सो, इसलिए मैं हमेशा ये रिकमेंड करती हूँ कि आपने कोशिश करना है सातवें हफ्ते के आखिरी में या आठवें हफ्ते के शुरुआत में आपने first ultrasound कराना चाहिए। अगर इस समय पे जो है हार्ट जो है ज़्यादातर केसेस में जो है डेवलप हो ही जाता है, तो एब्डोमेन तो एब्डोमेन ultrasound से आपको उस चीज़ के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और जो एक और जो चौथी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है इस ultrasound की, वो होता है जेस्टेशनल एज ऑफ फीटस, मतलब बच्चे का अभी एक्चुअल एज क्या है। देखिए, जो नॉर्मल हम लोग वीक्स काउंट करते हैं वो लास्ट पीरियड से काउंट करते हैं, लेकिन जेस्टेशनल एज क्या है, मतलब कंसीव होने से क्या एज है, वो ultrasound में पहले दिन पता चल जाता है। पहले ultrasound में आपने पता चल जाता है कि बच्चे का डेवलपमेंट किस तरीके से हो रहा है, सही हो रहा है या नहीं हो रहा। लेकिन आठ हफ्ते से ज़्यादा लेट आपको ये ultrasound नहीं करना चाहिए, मतलब पहले ही कर लीजिए, सातवें और आठवें हफ्ते के बीच में कर लीजिए। बिकॉज इन केस अगर कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे कि बच्चे का जो इम्प्लांटेशन का लोकेशन है वो फैलोपियन ट्यूब में है, या फिर कोई और अगर कोई प्रॉब्लम है, इंटरनल ब्लीडिंग है या कुछ एक्स वाई जी प्रॉब्लम है, तो डॉक्टर उस पर इनिशियली फटाफट एक्शन ले सकते हैं और वो मदर के लिए लाइफ थ्रेटनिंग नहीं होता है। इसीलिए सातवें आठवें हफ्ते में पहला आपने ultrasound ज़रूर ज़रूर करा लेना है। अच्छा, अब ये भी क्वेश्चन बहुत सारे लोग पूछते हैं कि कितने ultrasound पूरे pregnancy में होते हैं और हर ultrasound में क्या-क्या चीज़ें जानकारी पता चलती हैं, तो वो मैं आपको आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगी, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर ultrasound के बारे में अगर मैंने इस वीडियो में बताया तो बहुत लंबा हो जाएगा। ये वीडियो मैं स्पेसिफिकली first ultrasound के लिए बना रही हूँ, बिकॉज बहुत लोगों को डाउट रहता है कि first ultrasound कब कराना है। और जो बाद के ultrasound है, आपको ultrasound में थोड़ा सा ब्लैडर फुल करके जाना होता है, मतलब एक डेढ़ घंटे पहले आप बिल्कुल यूरिन पास करने मत जाइए और थोड़ा पानी पीते रहिए सो दैट ब्लैडर फुल हो जाए और बच्चे का जो इमेज है वो प्रॉपर आ सके। Ultrasound मतलब होता है कि साउंड वेव्स आपके एब्डोमिनल पे डाली जाती हैं और उससे रिफ्लेक्ट होकर के जो आती है उसके थ्रू आपके बच्चे का इमेज जो है वो बन जाता है। कई बार छठवें हफ्ते में आप जब ultrasound करा लेते हैं तो हार्ट बीट भी नहीं सुनाई देती, समटाइम्स बच्चे का साइज भी इतना छोटा होता है कि सिर्फ वो जो थैली है वो दिखाई देती है, बच्चे का सैक वगैरह बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। तो इसलिए अर्ली एकदम ultrasound भी मत कराइए और ज़्यादा लेट भी मत होइए। मुझे लगता है कि सातवां हफ्ता जो है वो बिल्कुल सही होता है ultrasound पहला कराने के लिए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल के साथ में जुड़ जाइए, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।